let's look at the solution जैसे बताया था के critical path जो है वो A, C, E, G, H है और इसका जो time है normal time use करकर हमने project completion time determine किया और इसके अंदर जो activities है ये critical activities which are A, C, E, G, H इन में A की जो crash cost per week है that is the lowest, that is 750 dollars और हम इस A को one week से crash कर सकते हैं क्योंकि normal time is two weeks और उसको हम crash करके one week पर लिजा सकते हैं तो one week की हमारे पास है available time जिस पे उसको crash हम कर सकते हैं तो इसमें हमने सबसे पहले और जैसे मैंने बताया था कि one week at a time हमने reduce करना है हमने एक साथ दो week का time reduce नहीं करना तो one week का करने के लिए हमने let's say A को select किया और उसको एक week से reduce किया तो हमारा जो critical path का time है A C E G H का वो 15 से 14 weeks हो गया तो हमारा project completion time भी जो है वो 15 से 14 weeks हो गया लेकिन इसके साथ क्या हुआ है इसके साथ हमारा एक और critical path है that is B D G H वो बन गया ये भी एक path है जो के 14 weeks इसका भी time है तो अब हमारे पास दो critical path बन गये है जबके हमारा जो project completion time है वो 14 weeks का है हमने इसको लेकर जाना है 13 weeks पर तो अब क्या होगा कि 13 weeks पर ले जाने के लिए हमें एक week दोनो paths में से एक एक week कम करना होगा उसके बाद ही हमारा 13 weeks के उपर हो सकता है ये नहीं हो सकता कि हम A C E G H का एक week से कम कर दें और B D G H को ना करें तो वो still it will remain as 14 weeks completion time तो हमें इन दोनों को कम करना पड़ेगा ये हमारे पास precedence diagram दिया हुए तो पहले हमारा जो था इस इस initial हमारा path था critical path now we have a new one which is B D G and H अब इसके अंदर project को crash करने का अगर हम देखें तो basically हमारे जो pink color के अंदर activities है वो हमारी original critical path की activities है और yellow वाली हमारी new activities critical path की activities है और इसमें से दो जो activities है that is G and H ये common हैं दोनो paths के तो 2000 का total time total cost आएगी और हमारा जो time है वो reduce होका 13 weeks पर आ जाएगा बट इसकी जगा हम G को अगर reduce कर लें तो G के अंदर क्यूंकि ये common है दोनो paths का तो इसके को reduce करने के वज़ा से दोनो paths के time जो है वो 13 weeks पर आ जाएगा और project completion भी 13 weeks के अंदर complete हो जाएगा तो reduce हो जाएगा time और cost जो है वो 1500 dollars पाएगी तो अगर हम इसको compare करें पहले option से ये उसके अंदर हमने C और D को reduce किया था तो वो 2000 की cost total बन रही थी यहाँ सिरफ 1500 dollars की cost हमें पाड रही है तो basically हमने क्या करना है फिर इसके अंदर कि फर्दर हमने क्यूंकि क्रेश करना है और हमारे पास दो वो आ पागए हैं critical path तो दोनों में से एक एक activity करनी है अब दोनों में से या तो हम जैसे मैंने बताया है कि C और D को कर लें क्योंकि एक original critical path की activity है दूसरी new critical path की activity है या हम कोई activity ऐसी कर लें जो के common activity है दोनों path की जैसे G है तो G क्योंकि common है और उसका time जो है वो सिरफ fifteen hundred dollars है compared to thousand thousand के इन दोनों का time जो था वो जो two thousand total बन रहा था तो उसके मकाबले में fifteen hundred dollars का हमारा ये cost पाड़ रही है और उससे हमारा जो project का time है वो completely हमारा reduce हो गया और उसको within 13 weeks के अंदर हम ले आए हैं